नमस्कार दोस्तों, ये है हमारे चैनल की बायोग्राफी सीरीज की वीडियो और इसमें हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी की जिनके योगदान के बिना स्वतंत्र भारत की कल्पना भी नहीं की जा सकती। एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने भारत को स्वतंत्र करवाने के लिए पूरी दुनिया का भ्रमण किया और जिन्होंने ये नारा दिया कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो दोस्तों, सही समझा आपने, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए maurya technical support YouTube channel को, बेल आइकन दबाकर ऑल ऑप्शन को जरूर क्लिक करें, जिससे कि सभी नए वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें और हमारे वीडियोज के बारे में, हमारे चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा के कटक शहर में हुआ था। उनकी माता का नाम प्रभावती और उनके पिता का नाम जानकीनाथ बोस था। उनके पिता कटक शहर के मशहूर वकील थे और उन्हें अंग्रेज सरकार द्वारा राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। प्रभावती और जानकीनाथ की कुल चौदह संतानें थीं, जिनमें से छह बेटियां और आठ बेटे थे। सुभाष चंद्र बोस अपनी माता-पिता की नौवीं संतान थे और पांचवें बेटे थे। सुभाष चंद्र बोस की प्राथमिक शिक्षा कटक शहर के प्रोटेस्टेंट स्कूल में हुई थी। इसके बाद उन्होंने वर्ष 1909 में रेवेनिसा कॉलेजिएट स्कूल में दाखिला लिया। दोस्तों, वर्ष 1916 में जब वो बीए के छात्र थे और वो रेसिडेंसी कॉलेज में पढ़ रहे थे, उसी वक्त उस कॉलेज में छात्रों और शिक्षकों के बीच में किसी बात को लेकर के विवाद हो गया। इसके बाद सुभाष चंद्र बोस ने छात्रों का नेतृत्व किया, जिसके कारण उन्हें कॉलेज से एक वर्ष के लिए निकाल दिया गया और उनके परीक्षा देने पर भी रोक लगा दी गई। सुभाष चंद्र बोस के पिता चाहते थे कि सुभाष चंद्र बोस भारतीय सिविल सेवा में जाएं, लेकिन सुभाष चंद्र बोस को अंग्रेजों के साथ काम करना पसंद नहीं था। लेकिन पिता के कहने पर वो भारतीय सिविल सेवा की तैयारी करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में लंदन चले गए और वहाँ भारतीय सिविल सेवा में उनका सिलेक्शन भी हो गया। लेकिन जल्द ही उन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया, क्योंकि उन्हें अंग्रेज़ों के साथ काम करना पसंद नहीं था। वो अंग्रेज़ों के साथ काम नहीं करना चाहते थे।
वर्ष 1921 में सुभाष चंद्र बोस ने चितरंजन दास की स्वराज पार्टी द्वारा प्रकाशित पत्रिका फॉरवर्ड के संपादन का कार्यभार संभाला। वर्ष 1923 में सुभाष चंद्र बोस को अखिल भारतीय युवा कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। इसके साथ ही उन्हें बंगाल राज्य कांग्रेस का सचिव भी बनाया गया। वर्ष 1925 में क्रांतिकारी आंदोलन से जुड़े होने के कारण उन्हें जेल भेज दिया गया, जहां पर उन्हें तपेदिक की बीमारी हो गई। वर्ष 1933 में वो यूरोप गए, जहां पर उन्होंने इटली के उस वक्त के नेता मुसोलिनी से मुलाकात की। मुसोलिनी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को भारत को आज़ाद करवाने में हर संभव मदद करने का भरोसा दिया। इसके बाद वर्ष 1934 में सुभाष चंद्र बोस के पिता की मृत्यु हो गई, जिसके कारण वो भारत आ गए। वर्ष 1938 और उनचालीस में यानी कि दो बार सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। लेकिन गांधी जी जो थे वो पूरी लड़ाई को अहिंसा के माध्यम से लड़ना चाहते थे, जबकि सुभाष चंद्र बोस सशस्त्र विद्रोह के समर्थक थे। इसीलिए गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस के बीच में मतभेद हो गया, जिसके बाद अपने दूसरे कार्यकाल में सुभाष चंद्र बोस ने जल्द ही अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया और उन्होंने अपना एक अलग गुट बनाया जिसका नाम था ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक। उस वक्त के जर्मनी के सर्वोच्च नेता हिटलर से भी मुलाकात की। वो देश की आज़ादी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार थे और वो सशस्त्र विद्रोह के पूरी तरीके से समर्थन करते थे। इसीलिए उन्होंने आज़ाद हिंद फौज बनाया और उसके माध्यम से वो अब देश को आज़ाद करवाना चाहते थे। आज़ाद हिंद फौज के बारे में हम किसी अलग वीडियो में विस्तार पूर्वक जानेंगे। 18 अगस्त 1945 को नेताजी हवाई जहाज़ से रूस की मंचूरिया नामक स्थान पर जा रहे थे। इसी बीच उनका हवाई जहाज़ लापता हो गया। 23 अगस्त 1945 को रूस की टोक्यो रेडियो ने एक खबर प्रसारित की कि एक हवाई दुर्घटना में नेताजी की मृत्यु हो गई है। उस खबर में बताया गया कि नेताजी के साथ जापानी जनरल सोदेई, उस विमान का पायलट और कुछ अन्य लोगों की मृत्यु हुई है। लेकिन दोस्तों, नेताजी की मृत्यु की तिथि को लेकर के हमेशा से ही विवाद रहा है। कुछ लोगों का यह भी मानना है या फिर कुछ जगहों पर यह भी कहा जाता है कि उस वक्त कोई प्लेन दुर्घटना नहीं हुई थी।
बल्कि उस वक्त जापान की मदद करने के कारण, यानी कि उस वक्त जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उसमें जापान की मदद करने के कारण रूस की सरकार ने नेताजी को गिरफ्तार कर लिया था। हालांकि अगर परीक्षा में आपसे पूछा जाए तो आप इसका जवाब 18 अगस्त 1945 ही लिखेंगे। तो इस वीडियो में हमने नेताजी से जीवन से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें जानने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबा दें, वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज के बारे में, हमारे चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।